Radhe Radhe everyone, how are you all? I hope that you all are fine and doing well. Welcome to my another new cooking blog. आज मैं फिर से हाज़िर हो गई हूँ एक healthy tasty and colourful recipe लेके। तो देखिए, आज मैं बनाने जा रही हूँ पोस्तो, खसखस या फिर पॉपी सीड्स। तो ये जो पोस्तो मैं बनाऊँगी ना, इसे हम कहते हैं बाटी पोस्तो, क्योंकि ये बनती है कटोरी में, लेकिन आप इसे चटनी के जैसा यूज़ कर पाएंगे रोटी या चावल के साथ, दोनों के साथ ही ये बहुत अच्छे तरीके से जाती है। तो मैंने लगभग एक कटोरा पोस्तो यहाँ पर ले लिया है और उसी के साथ मैंने मिक्सी के जो मिक्सी का जो छोटा वाला जार होता है, चटनी वाला जार, उसमें मैंने इसे डाल दिया है और उसमें डाला है दो हरी मिर्च और दो मीडियम साइज़ के प्याज। प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया है और इसे मैं डाल रही हूँ। प्याज के साथ जब हम इसे ग्राइंड करेंगे ना तो बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी। इसके साथ ही हम इसी स्टेज पर इसमें डाल देंगे नमक। तो ये बहुत ज़्यादा गीला नहीं बनेगा, सूखी सूखी चटनी बनेगी, इसलिए बहुत ज़्यादा नमक आप इसमें न डालें। अब हम इसमें पानी डालेंगे, लेकिन पानी ना हम थोड़ा थोड़ा करके डाल के इसे फाइन पेस्ट बनाएंगे, क्योंकि एक बार में पूरा पानी ज़्यादा करके पानी डाल देंगे तो ये बिल्कुल गीला बन जाएगा और हमें गीला नहीं चाहिए, ये थोड़ा सा सूखा चाहिए और हल्का सा दरदरा रहना चाहिए। ये मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कितना मैंने इसे पीसा है। देखिए, ये थोड़ा सा दरदरा रह गया है, इस तरीके से मैंने इसे पीसा है। तो ये तो रेडी है, बट इसकी एक खासियत है कि क्योंकि चूँकि ये बाटी पोस्त है तो ये कटोरी में बनती है, बाटी में बनती है। और ये जो कटोरी होती है ये एल्यूमिनियम की होनी चाहिए, ताकि पोस्तों को जब हम गैस पर चढ़ाएं तो ये साइड साइड से और नीचे से थोड़ा थोड़ा चिपकने लगे, जिससे एक सौंधी सौंधी सी खुशबू आ जाएगी, जो हमें स्टील वाले बर्तन में नहीं मिलेगा, ये जल जाएगा, और नॉनस्टिक में भी नहीं मिलेगा क्योंकि ये साइड से चिपकेगा ही नहीं। इस वजह से हम इसे एल्यूमिनियम के कटोरे में बनाते हैं। आप मिट्टी के बर्तन में भी बना पाएंगे, वो भी बहुत अच्छा लगेगा। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर डाल दिया दो टेबलस्पून सरसों का तेल। अगर आप कम तेल खाते हैं तो एक टेबलस्पून डालें या डेढ़ डालें, लेकिन ये तो थोड़े से ज़्यादा सरसों के तेल के साथ ही अच्छी लगती है, इसलिए मैंने यहाँ पर दो टेबलस्पून सरसों का तेल डाला है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये मिक्सिंग का प्रोसेस बहुत ज़रूरी है। आप अच्छे से ऊपर से नीचे तक बढ़िया से पोस्तों को तेल के साथ मिक्स कर दीजिए। इसके बाद हम इसे गैस पर चढ़ा देंगे, लेकिन गैस जो है वो उसका फ्लेम सिमर पे रहेगा। फ्लेम लो अगर नहीं रहता है तो ये तुरंत जल जाएगा। और जब हम इसे गैस पर चढ़ाएंगे तो बीच-बीच में कुछ सेकंड्स के डिफरेंस में हम इसे बीच बीच में स्टर करते रहेंगे। और ये ना बहुत ज़्यादा छींटता है, जिसकी वजह से आप क्या करें ना, इसके ऊपर एक लीड लगा दें ताकि छींट कर गर्मा गर्म पोस्तो आपके बॉडी में आकर ना लगे, अदरवाइज़ आप जल सकते हैं। तो इस तरीके से हमें इसे स्टर करते रहना है बीच बीच में। और जब ये बिल्कुल सूख जाएगा और साइड साइड से लगने लगेगा, मतलब हम स्टर करते रहेंगे और इसका पानी अपने आप, देखिए तेल कैसे निकल कर आया है और पानी जो है वो धीरे धीरे करके सूखने लगेगा, ये टाइट होने लगेगा। तब हम समझ जाएँगे कि हमारा पोस्तो जो है वो बन गया है। मीन साइड से, किनारे किनारे से और नीचे से भी पोस्तो थोड़ा थोड़ा स्टिक होने लगेगा। मतलब आप कितना भी इसे हटाओ ये थोड़ा सा स्टिक रह ही जाएगा और इसका कलर में भी चेंजेस आ जाएँगे। देखिए कलर में चेंजेस आ गए हैं, थोड़ा सा पानी है, इसे मैं अभी थोड़ा सा और स्टर कर दूँगी, एक मिनट तक और रख दूँगी तो ये नीचे से अच्छे से थोड़ा थोड़ा स्टिक भी हो जाएगा और पानी भी इसका पूरा सूख जाएगा। देखिए अभी कलर चेंज हो गया है, पानी सूख गया है और हमारा पोस्तो, bati posto रेडी हो चुका है। और देखिए नीचे ये थोड़ा सा चिपक गया है, it means ये बहुत अच्छे से रेडी हो गया है। अब मैं गैस को ऑफ कर दूंगी और ये रेडी है सर्विंग के लिए। तो मिलते हैं इसी तरीके के अगले ब्लॉग में। Till then Radhe Radhe, bye and thank you.